एक मेरे खाल में क्रिस्टियन कोजी गुरदेव के पास आए बहुत परहे लिखे हमको आप सनात्नी हिंदू बना लीजिए मराजने का आरिसमाजी के आरिसमाजी के यहां चले जाओ वो भी तो अपने है नहीं नहीं मैं खांटी हिंदू बनना चाहता हूं मैं अंग्रेज हूं जन से उन्होंने का तुम सहोगे जो मैं कह रहा हूं शास्त तो तुमको पांचमें कॉलम में रखेगा मैं पांचमें कॉल वर्गलाने महागे, तुमको ब्रह्मन बनने का, चत्री बनने का, वैसी बनने का, सुयोग फ्राप्त था, उन्होंने का, आपके सामने जुगता, उस सबसे निपटलूंगा सास्त्रार्थ, सबको मैं परास्त कर दूंगा, मैंने सनातन सास्त्रों का इतना अध्यन किया, तो पंचम कॉलम में, अब प्रश्मूरता जो पंचम कॉलम में जन्मजात हैं, वो भी जब पंचम कॉलम में नहीं रहना चाहते हैं, तो अमुक तंत्र, अमुक तंत्र, अमुक तंत्र, जब हिंदू बनना चाहेगा, वो आजकल पंचम कॉलम में क्यों आएगा, तो फिर उनको क्या है, वो अनने निरिपेक्ष कॉलम में रखें, जैसे जहिन हैं, बहुत हैं, सिख्ञ हैं आजकल, भारती संविधान की 25 जारा के अवसार, तो यह सब के सब हिंदू बाने गए, तो हिंदू तो इनको कहा जा सकता है वर्ण रिपेक्ष हो जाओ भारतेंड उथा न उनके नाम के आगे इंदू शब्द लगा दो भारतेंड वरिष्टन तो बहुत अच्छे थे इस प्रकार से उनके लिए अपने मन में विवस्था करके रखे जजस्वामी थे हमारे बहुत कष्ट पाता हूं सब इन सब को अगर हिंदू बनाना हो तो कहां रक्षेंगे हमने का इंदू नाम देंगे वर्ण निर्पेक्ष हिंदू एक कॉलम बना देंगे उनका वस बविस्थ मैसा योग आवेगा तो आप सफल होंगे हम मेरी चिंता दूर हो गई मैंने संके जढ़ आशे प्त्या सक एंदू जडिस्वा मैंने जड़ा कर दोन देंगे हम झाले हिंदू को पिर दो आप क्ष्ट आर बनाना हो आप आप बनाना हो मैंने सब का जापना हो आप गयूंति शड़गे एंध थावेगे जण का वर्वे तो आम पना आप ग्त्रह. ले एंदा